हमारा जो मॉड्यूल है वो है key to effective fraud investigation. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि इफ़ेक्टिव फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन कैसे कंडक्ट की जाती है। हमने रोल भी देख लिया फ्रॉड ऑडिटर का क्या होता है, हमने फोरेंसिक अकाउंटेंट का भी रोल देख लिया क्या होता है जो लेटर ऑन आता है। अब हम डिस्कस करते हैं कि हमने इफ़ेक्टिव फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट करनी है ना, तो कैसे करनी है। सबसे पहले लिटिगेशन एंड प्रेडिकेशन। लिटिगेशन मैंने बताया था कि ऑब्वियसली कोर्ट में जाना होता है आपने, तो फोरेंसिक अकाउंटेंट के ज़हन में ये बात होनी चाहिए कि जब उसके पास एविडेंसेस आए हैं, फाइनेंशियल एविडेंसेस फ्रॉड ऑडिटर की तरफ से, नॉन फाइनेंशियल एविडेंसेस जो वो खुद इकट्ठे करेगा, जो रिपोर्ट बनाएगा और फिर जो कोर्ट में जाएगा, तो उसके ज़हन में होना चाहिए कि ये केस कोर्ट में जाना ही जाना है, ताकि उसके मुताबिक वो काम कर सके। उसने ये हर बारी अजम्पशन लेनी ही लेनी है। प्रेडिकेशन क्या है? प्रेडिकेशन होती है टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टांसेस। मतलब फ्रॉड हुआ है, एक पिक्चर है, हमें ये पता लग रहा है कि जी फ्रॉड हुआ है और एक बंदे ने किया है, लेकिन हमेशा याद रखिएगा हर फ्रॉड की दो रुख होते हैं। एक वो रुख होता है जो आपको नज़र आ रहा है और एक वो रुख होता है जो आपके बैक एंड पे होता है। इसी तरह हर बात, कोई भी बात हो, यहाँ पे थोड़ा सा मैं ऐड करता चलूँ, आपकी पर्सनल लाइफ हो, आपकी ऑफिशियल लाइफ हो, हर बात के दो रुख होते हैं, एक वो जो आपको नज़र आ रहा है और एक वो जो बैक एंड पे है। तो प्रेडिकेशन में आपने टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टांसेस को देखना है, पूरी पिक्चर देखनी है। सिर्फ ये नहीं कि आपको पता लगा फ्रॉड हुआ तो आपने जो है वो ऑब्जर्वेशन बना ली, क्यों हुआ फ्रॉड, कैसे हुआ फ्रॉड, किसने किया, क्या ज़रूरत पेश आई, किस किस ने हेल्प की, क्या ऐसी कंपनी में वीकनेसेस थी कि जिसकी वजह से फ्रॉड हुआ। तो प्रेडिकेशन को आपने जहन में रखना है। एक फोरेंसिक अकाउंटेंट ने प्रेडिकेशन के कॉन्सेप्ट को जहन में रखना है, क्योंकि अब आप लोग फोरेंसिक अकाउंटेंट बनने जा रहे हैं तो ये चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए। फिर approach case with two perspectives, मतलब फोरेंसिक अकाउंटेंट ने बताना है या तो फ्रॉड हुआ है या फ्रॉड नहीं हुआ, दोनों सूरतों में उसने एविडेंस देने हैं और एविडेंस होने चाहिए, या तो वो बता रहे हों कि फ्रॉड हुआ है या वो बता रहे हों फ्रॉड नहीं हुआ। ऐसा नहीं है कि फ्रॉड नहीं हुआ तो आपने कुछ नहीं करना, फ्रॉड नहीं हुआ तो उस केस में भी एविडेंस देने हैं, उस केस में भी आपने अदालत में जाना है। ये चीज़ें आपने अज्यूम कर ली। फिर आपने लगानी है fraud theory approach. Fraud theory approach क्या होती है? आपने एनालाइज किया अवेलेबल डाटा जो फ्रॉड ऑडिटर ने दिया और जो आपने इकट्ठा किया।
फिर उसके बाद आपने क्या करना है, क्रिएट अ हाइपोथेसिस, और फिर टेस्ट करना है हाइपोथेसिस को, और फिर आपने देखना है फ्रॉड हुआ है या नहीं हुआ। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, हमने रेड फ्लैग्स पढ़े थे प्रोक्योरमेंट के, हमने कहा था कि जी अगर प्रोक्योरमेंट में फ्रॉड हो रहा है तो आप एक ही वेंडर से चीज़ें खरीद रहे होंगे, बार बार उसी से खरीद रहे होंगे, मतलब ज़्यादा प्राइस पे ले रहे होंगे, उसकी पेमेंट भी जल्दी हो रही होगी, जो परचेजेस की टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं वो एक ही वेंडर पूरी कर पा रहा होगा, बाकी नहीं कर पा रहे होंगे। तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एक ही वेंडर की फेवर में जा रही होंगी। अब आपको पता है कि ये एक रेड फ्लैग्स हैं। अब आपने क्या किया, एनालाइज किया अवेलेबल डाटा को। तो आपने कहा कि यार मेरे पास जो डाटा है उसमें ये ये रेड फ्लैग्स होने चाहिए। आपने के बाद डाटा आया, आपने एनालाइज किया, अब आपने देखा अगर वो सिम्टम्स हैं या नहीं है, हम दोनों चीज़ों को साथ लेके चलते हैं। तो आपने क्या किया, क्रिएट अ हाइपोथेसिस। आपने कहा कि मैंने डाटा को एनालाइज किया, अब ये चीज़ें हाइपोथेसिस मतलब होना चाहिए उसके अंदर। फिर आपने टेस्ट किया, आपने टेस्ट किया यार ये चीज़ें तो इस डाटा के अंदर वाकई में ही आ रही हैं, वाकई में एक ही परचेजेस, हम परचेजेस एक ही वेंडर से कर रहे हैं और यही एक ही हम इसी वेंडर को पेमेंट जल्दी जल्दी कर रहे हैं, उसी से हम चीज़ें ख़रीद रहे हैं बार बार, उसकी पेमेंट भी जल्दी हो रही है। आपने क्या किया, मैं दोबारा से थोड़ा सा ले चलूँ। आपने सबसे पहले एनालाइज किया अवेलेबल डाटा को, उसका चीज़ें निकाली। फिर आपने कहा कि अगर प्रोक्योरमेंट का फ्रॉड हुआ है, जो हमने रेड फ्लैग्स पढ़े थे वो इसके अंदर होने चाहिए, क्रिएट अ हाइपोथेसिस किया आपने। फिर यहाँ पे आपने टेस्ट किया उस हाइपोथेसिस को, उस रेड फ्लैग्स को कि क्या वो उसके अंदर आ रहे हैं, और अगर आ रहे हैं तो इसका मतलब फ्रॉड हुआ है। ठीक है, आपको एक पिक्चर मिल गई कि यहाँ पे फ्रॉड हुआ है। फिर आप क्या करेंगे, फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन प्लान बनाएंगे। फिर आप वहाँ से, उस जगह से, उस स्टेप से आप फिर डिफरेंट एक्सप्लोर करते चले जाएंगे, मज़ीद डाटा इकट्ठा करेंगे, इंटरव्यूज़ करेंगे, आई विटनेसेस कोई ढूंढेंगे आप, वीडियोस देखेंगे कि वेंडर आता था, कहाँ बैठता था, कैसे बैठता था, उसकी लोगों के साथ कैसी गपशप थी, बहुत मतलब उस सारे बॉडी लैंग्वेज देखेगा वेंडर की, तो वो नॉन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो है वो फिर इकट्ठी करेगा। फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन प्लान बेसिकली वो फिर बनाएगा। जब वो फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन प्लान बना लेगा कि उसने कहाँ कहाँ से डाटा इकट्ठा करना है, किस किस से इंटरव्यूज़ लेने हैं, कब कब लेने हैं, किस डेट को लेने हैं, किस से क्या क्या सवाल पूछने हैं, वीडियो किस किस दिन की देखनी है, कब कब की देखनी है और क्यों देखनी है, वो सारा उसने प्लान बना लिया। उसने आई विटनेसेस, उसने और देखा कि ऑर्गेनाइजेशन गेट पे जाके उसने इन्वेस्टिगेशन की कि ये वेंडर कब कब आता था, कैसे कैसे आता था, उसकी आदत क्या थी, वो सारा कुछ उसने जो है वो आ, मतलब प्लान बनाया। फिर उसने क्या किया, उन एविडेंसेस को इकट्ठा किया।
एविडेंसेस को इकट्ठा किया। फिर जो हमारा लास्ट पॉइंट है वो forensic accountant need to be approach the suspect. जब उसने एविडेंस इकट्ठे कर लिए तो ऑब्वियसली जो सस्पेक्ट है, जिस पे शक है या जिस पर अब आपको यकीन हो गया है, आपने उस तक पहुंचना है। तो फिर आप क्या करेंगे, उसी तरह जो हमने अभी डिस्कस किया, forensic accountant start interviews, eye witnesses, afterwards वो रिपोर्ट बनाएगा और कोर्ट के अंदर प्रेजेंट कर देगा। इसको मैं आपको बताता चलूँ दोबारा से क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत अच्छा टॉपिक है। लिटिगेशन उसे पता होना चाहिए कि उसने जाना है लिटिगेशन में। प्रेडिकेशन, टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टांसेस के बारे में उसे पता होना चाहिए। उसने केस को बताना है या तो फ्रॉड हुआ है या फ्रॉड नहीं हुआ है। फ्रॉड थ्योरी अप्रोच मतलब उसने एनालाइज करना अवेलेबल डाटा को, क्रिएटिंग अ हाइपोथेसिस, उसने देखना है कि यार अगर प्रोक्योरमेंट में फ्रॉड हुआ है तो ये ये रेड फ्लैग्स होने चाहिए। क्रिएटिंग अ हाइपोथेसिस वो बना लेगा। फिर उसके बाद वो क्या करेगा, टेस्ट करेगा उस हाइपोथेसिस को, उस डाटा के अंदर वो सिम्टम्स ढूंढेगा कि यार वाकई में क्या एक ही वेंडर को पेमेंट हो रही है बार बार, सारी टर्म्स एंड कंडीशंस उसी की फेवर में जा रही हैं, ठीक है, वो सारे उसको टेस्ट करेगा। अगर उस टेस्ट में अगर वो सक्सेसफुल हो जाता है, वो रेड फ्लैग्स अगर उसको नज़र आ रहे हैं, तो वो क्या करेगा, उसे पता लग जाएगा कि यहाँ पे कुछ मसला है। फिर वो क्या करेगा, फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन प्लान कंडक्ट करेगा, जिसमें वो एविडेंसेस भी ढूंढेगा, नॉन फाइनेंशियल एविडेंसेस में वो जिसमें आपको किस किस से इंटरव्यू लेना है, कब कब लेना है, कैसे लेना है, कौन कौन सी वीडियोस देखनी है, सिक्योरिटी वालों से इंटरव्यूज़ करेगा, वो सारा उसमें वो एक प्लान बनाएगा। प्लान बनाने के बाद वो एविडेंसेस इकट्ठे करेगा और सस्पेक्ट तक पहुंचेगा। एविडेंसेस कैसे इकट्ठे करेगा, वही जैसे मैंने आपको बता दिया, इंटरव्यूज़ के थ्रू, आई विटनेस के थ्रू। आफ्टरवर्ड्स वो रिपोर्ट प्रेजेंट करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको बताता चलूँ, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो आप कहना चाह रहे हैं वही हो, जो आपकी ऑब्जर्वेशन है वही रिटर्न में हो। समटाइम्स बल्कि मोस्टली केसेस में ऐसे होता है कि जो आप कहना चाह रहे होते हैं और जो आप लिख रहे होते हैं उसमें डिफरेंस होता है। तो इसलिए जो आपकी ऑब्जर्वेशन है उसको अगर आप नैरो डिटेल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल कर रहे हैं, तो बिल्कुल वैसा ही इम्पैक्ट आना चाहिए जो आप बेसिकली कहना चाह रहे हैं। और फिर उसके बाद कोर्ट में वो प्रेजेंट कर देगा कि जिसके जिसने उसको हायर किया होगा, चाहे वो कंपनी ने हायर किया, उसके बिहाफ पे वो प्रेजेंट हो जाएगा और एविडेंसेस जो है वो पेश कर देगा कि जी ये नुकसान हुआ है। तो ये था हमारा की टू इफेक्टिव फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन।